नमस्कार मित्रो गिरिशे जूकेशन चेनल ने अंदर तमारू स्वागत छे मित्र राजना वीडियो ने अंदर आपणे थोरण छ विशे वीग्नान एकम नंबर एक आहार ना कटको यहने आपणे सम्जूती नो वीडियो फाग नंबर एक आपणे आगड बनावी गया छे यह जो तमारे वीडियो जोवए तो तेने लेंक तमने डेस्क्रिप्शन ने अंदर मडशे आजे प्रथम प्रक्राण आपने समझवाना चे एना वीडियो नो भाग नमबर बे चे तो चालो आपने आज नो वीडियो सरू करिए विवित पोशक द्रवियो आपना सरीर माटे शूं कारिय करे चे What do various nutrients do for our body? कार्बोदीत मुख्यत वे आपना सरीर ने शक्ती एटलेके उर्चा प्रदान करे चे कार्बोदीत युक्त खोराक आपने खाईए आपने अनाजना मुख्य पोशक तो जोया था કારબઓદિત, પ્રઋટિન, ચરબિ, વिટામીન, અને ખને જિક્ષારો, અને પાણે અને પાચક્રેશ तो आपने कार्बोधित युक्त खोराग जो आपने खाईए तो कार्बोधित मुख्यत वे आपना सरीन ने शक्ति एटले के उर्जा आपे छे चर्बी थी पन शक्ति प्राप्त थाईशे चर्बी युक्त आपने खोराग खाईए तो इना थी पन आपने शक्ति मले हकीकत मा समान जथाना कार्बोदितनी सर्खामणी मा चर्बी मा वथू उर्जा एटले के एनरजी प्राप्त थाईचे एक वाट की कार्बोधित युक्त खोराकोई औने एक वाट की चर्बी युक्त खोराकोई तापले चर्बी ओडो खोराक खाई ये तो आपनने कार्बोधित नी सर्खामणी मा वथारे उर्जा मड़े छे चर्बिय ने कार्बोधित युक्ते खोराक ने उर्च आप्पावडा खोराक पन कहें छे तो आपने तामा एंजsan शकोजो, शक्करिया मा थे आपने कार्बोदित मड़े, बटाका मा थी पन कार्बोदित मड़े, शेरीडी मा थी, पपेया मा थी, तर्भूच मा थी, केरी मा थी, मक्काय मा थी, बाजरू, जोखा, न ख़ू तो आई जे आपेला चे इकार्बोदीत ना केटलाग स्त्रोतो चे आना सीवे ना खणावद्या स्त्रोतो पण वोई शके पणाई केटलाग नमुना रूपे स्त्रोतो आपेला चे आपणे खोराग जो खाये तो आमा थी आपणे कार्बोदीत मडे छे વે આપણે જો એ આકરોથી 1.4 આકાર્વો જો આપણે જોહુ ચર્બી આસ્ત્રોતો आजे ए आकरूती छे इ चर्बी नास्त्रोतो छे पण वनस्पती जनिया चर्बी नास्त्रोतो जो सुर्य मुखी नूतियल एमा थे आपने चर्बी मड़े मग फड़ी खाये तो एमा थे मड़े बदाम सुकी जे बदामावे चे काजू बदाम एमा थे आपने चर्बी मड़े तल मा थे चर्बी मड़े सोयाबिन नू तेल नाडियर नू तेल अने सर्शव नू तेल तो आ एटला वनस्पती जन्य स्त्रोतों माथी आपने चर्बी मड़े चे त्यार बाद चर्बी आपना प्राणी जन्य स्त्रोतों माथी मड़े चाकरूती बीचे इप्राणी स्त्रोतों नी चे चो मास मास खाये तो आपने माथी चर्बी मड़े माचली खाये तो मड़े की माथी मड़े दूद माथी मड़े माखन माथी मड़े मल्लाई माथी मड़े इंडा माथी मड़े तो आज ये स्त्रोतों छे इचर्बी ना चे पनी प्राणी जनिय स्त्रोतों छे आपना सरीन नी रूती एटले के ग्रोथ तथा सरीन ना समार काम माटे प्रोटीन नी आवश्यकता होईचे आपना सरीन नी रूती माटे अने सरीन ना समार काम माटे प्रोटीन नी आवश्यकता होईचे प्रोटीन यूक्त खोराक ने सरीर वर्थक खोराक पन कहेचे शरीर वर्थक खोराक ने व्याख्या चे शरीर वर्थक खोराक कोन कहेचे तो के प्रोटीन यूक्त खोराक ने जे खोराक माथी आपनने प्रोटीन मडे चे तो ए खोराक ने शरीर वर्थक खोराक के वामा आवे अंग्रेजीमा केवायने body building food अवे प्रोटीन ना आकरोती 1.5 आपणे जो येटले के प्रोटीन ना येमा श्त्रोत वापेलाचे सुम्सुम आपडे खाये तो आपणे येमा थी प्रोटीन मले पेला तो आवसे कठोल वर्ग निवदी वनस्पती येमा थी आपणे प्रोटीन मले चाणा चे तो चाणा मा थी आपणे प्रोटीन मले मग चे येमा थी मले तूवेर नी दाड येमा थी मले वाल चे येमा थी मले सोयाबीन मा थी प्रोटीन मले वट्टाणा माथी प्रोटीन मले एले के कठोड वर्क ने जे वनस्पती चे इबता माथी आपने प्रोटीन मले चे ये वनस्पती जन्या प्रोटीन ना स्त्रोतो चे अवे जे प्रोटीन ना स्त्रोतो आपड़े जोसो ए प्राणी जन्या एक मास माथे आपने प्रोटीन मले, माचली खाये तो एमाथी प्रोटीन मले, पनीर माथी पनीर चे दूत माथी बने चे, तो एमाथी प्रोटीन मले, इंडा माथे आपने प्रोटीन मले, अन्ने दूत माथी पन आपने प्रोटीन मले चे, तो ए आकृती चे ए प्रोटीन ना वनस्पती जन्य अस्त्रोच छे अन्य आ बी आकरोती छे इप्रोटीन ना प्राणी जन्य अस्त्रोच छे आ नुँ आपणे खोराक मावपिय कर यतो आपने प्रोटीन मड़े छे अवे आपणे आगल जोई अवे आवसे विटामिन नीवाद विटामीन आपना सरीर्ने रोगोशामे रक्षान आपे चे आपना सरीर्ने रोगोशामे रक्षान कोणा आपे तो के विटामीन विटामीन आपनी आख, हाड का दाथ अने पेठा ने स्वस्थ राखवामा मदद करे चे आ विटामिन नी उपियोगीता चे एम के विटामिन नी उपियोगीता लखो तो विटामिन आपणी आख होई हाड का दात औने पेटा चे यहने स्वस्थ एलेके शारा राखवामा मद्यत करे आया आप्णे आकरूती पणे जोता जाशे, जो आइ आखनी आकरूती आपेली छे, हाड का नी आकरूती पणा आपेली छे, तो विटामिन आपणी आख, हाड का दा तने पेटाने स्वस्त राखवामा बद्यत करे. ત્યાર બાદ આપણે અગળ જોયુ વિટामिन ઘણા પ્રકાના ઓય છે विटामिन A, विटामिन C, विटामिन D, विटामिन E औने विटामिन K आ विटामिन नाम चे विटामिन A, विटामिन C, विटामिन D, विटामिन E औने विटामिन K आ उप्रांद विटामिन नो एक समु पन चे जेने विटामिन B कोंपलेक्स कहे चे विटामिननों समू इनने विटामिन B कोंपलेक्स गेवां मा आवे आपणा सरेन बधा प्रकार ना विटामिननी अल्प मात्रा मा आवशक्ता रहेले होई छे आपणा आगळचे विटामिन जो या विटामिन A, B कोंपलेक्स, C, D और K और विटामिन E तो आ बधा विटामिनों ने आपणा सरीन ने अलप मात्रा में लेके थोड़ीक जरुरियात वोई अवे विटामिन E आपणा सरीन माटे शूं काम करें तो कि जो विटामिन E आखो ने त्वचा ने तंदूरस्त राखे छे विटामिन E चे एना द्वार आपणी आखो ने आपणी त्वचा ने जामडी चे ए तंदूरस्त रहे से जो लांबा समय सुधी विटामिन E वाडा आपणे खोराक न खाईये तो आपणी आखो मा नंबर आवी सक्याने रतांत्र पणानों रोग पण थाई सके लेके आखो मा टुक मा आपणे जाखा पावी जे तो आपणी आखो ने त्वचा ने तंदूरस्त राखवा माटे विटामिन E लेवू जरूरी चे त्यार बाद जोई विटामिन C खणा रोगोंनी सामे लड़त आपवामा मदद करे छे विटामिन C चे तो आपना सरीन मा खणा मता रोगों नी सामे लड़वा माटेनी शक्ती चे आपने विटामिन C आपे चे त्यार बाद विटामिन D हाड का तथा दात माटे केलसियम नो उप्योक करवा माँ आपना सरीने मदद करे चे विटामिन D छे इहाड़काने दातना माटे जे केलसियम जरूरी छे लेके हाड़काने दातना स्वास्थे माटे विटामिन D आपना D जरूरी छे विवित विटामिन थी भरपूर खोराक आकरूती 1.6 थी आकरूती 1.9 मा दर्शावेल चे अब आपने आकरूती जोलिए क्या आपने विटामिन A, विटामिन C, विटामिन D बदू शेमा थी मडशे तो पेल आकरूती 1.6 एमा आपेला चे विटामिन E ना स्त्रोतो शून खावा थे आपने विटामिन E मड़े तो एमा आपेलो चे पपेयू खावा थी गाजर खावा थी केरी खावा थी दूत पीवा थी औने माचली ना तेल आ विटामिन E ना केटलाक स्त्रोतो शेना चिवे आपने विटामीन ए मड़े तो पपयू, गाजर, केरी, दूद, माचलीनु तेल, पलकनी भाजी वगेरे माथे आपने विटामीन ए मड़े चे त्यार बादावे आक रूती एक पोट साथ विटामीन बी ना केटलाग स्त्रोत आपेला चे इमा पेलो आपेलो चे खाउं खाउ माथे आपने विटामीन बी मड़े अन्य यक रूत माथे पन आपने विटामीन बी मड़े चे त्यार बाद आपने आगल जोशु आकरोती 1.8 विटामिन C ना केटलाक आपड़े स्त्रोत जोई तो विटामिन C चे इए खटा स्वाड़ा जे फड़ोवई खाटी वस्तु यह माथी मड़े चे तो नारंगी माथी आपने मड़े टामेटा माथी मड़े जामफण माथी विटामिन C मड़े लिला मर्चा माथी मड़े सवती वतार आपने लेंबू माथी मड़े विटामिन C औने आमड़ा माथी पण मड़े तो आज ये स्त्रोतों चे विटामिन C ना स्त्रोत चे नारंगी, टामेटा, जामफड, लिला मर्चा, लेंबु अने आमड त्यार बाद आपड़े चोई आकरूती 1.9 विटामिन D ना केटलाक स्त्रोत तो दूत पिवाथी आपणने विटामिन D मले, यकरूत माथी मले, माखण खावाथी मले, माचली माथी विटामिन D मले, अने इंडा माथी पन विटामिन D मले चे अने सुर्यनों सवारनों कोमल तड़को वई तो ते माथी पन आपणने विटामिन D मले तो माचली, इंडा, माखान, दूत अन्य यक्रूत अन्य सवारनों सुर्यनों कोमल तड़को एमाथे आपने विटामिन D मड़े चे तो आपणे चोया बता विटामिनोंना स्त्रोत। हवे आपणे आगण जोई, आपना सरीनने खनी जिक्षारोनी अलप मात्रमा आवश्यकता होई चे सरीनना योग्य, हवे आपणे जोई आगणनों, आपना सरीनने टुकमा आपणे चर्बी सामाटे जरूरी से चर्बी, कार्बोदी, प्रोटीन अने विटामिन, एजोई, अवे पांच मुँआ आउसे खनी जिक्षार तो आपना सरीनने खनी शारोनी पन अलप मात्रमा जरूरी यात होई शरीनना योग्य विकास तथा सारा स्वास्थे माटे प्रती एक खनी जिक्षार आवश्यक चे शरीनना योग्य विकास माटे अने आपनों स्वास्थे जड़वरे एटला माटे खनी जिक्षार जरूरी चे जो आई आपेलो छे अपने शुर्य ना तड़का निवाद करी थे कि आपड़ु शरीर पन शुर्य ना प्रकास नी हाजरीमा विटामिन D बनावे छे आपड़ु शरीर शुर्य प्रकास नी हाजरीमा विटामिन D बनावे ले छे आलना समय मा सुर्य प्रकास मा आपूर्ता प्रमाण मा रह्वाना कारणे खणा लोको मा विटामिन डी नी उनव शर्जाई अलमा मानसों से खर्मान कर्मा रहता हुई शुर्य प्रकास मा निकले नही तो एना सरीन मा विटामिन डी नी उनव आविशके तो आपड़े आगल चोई, तो खनेजिक शार से आपड़ा सरीन ना सारा स्वास्थे माटे जरूरी चे, वीवीत खनेजिक शारों ना केटला आक स्त्रोत आकरूती 1.10 मा दर्शावेला चे, आकरूती 1.10 आपड़े 10 चोईली येमा खनेजिक शारों ना स्त्रोत आपेला चे, पेलू खनेजेक्षार नू नाम चे आयोडिन तो आयोडिन आपने शे माथी मड़े तो क्या है चो आपेलो चे आदू आपेलो चे आ पालक नी भाजी शेत्वा मुडाना पांदड़ा चे इमा थी पन आपने आयोडिन मड़े चे माचली माथी मड़े औने मीठा माथी मड़े सवती वतारेतों मीठू खावा थे आपने इमाथे आयोडीन मड़े चे आयोडीन चे इखनीजिक शाननु नाम चे आने आ माचली, मीठू, आदू आने पालकनी भाजी एना तुगमा स्त्रोतो चे त्यार बाद आवे चे फोस्फरस त्यार बाद आवे आयरन, आयरन चे एपने खनीजिक शाननु नाम चे तो एनना स्त्रोतो पणा या प्याला चे तो एमा यक रूत चे सफर्जन चे पालक नी भाजी चे अने चम्रूक चे तो आ खावा थे आपने टुकमा आरियन आपना शरीर मा आईरन आपना शरीर मा मड़े तो आईरन शे एपने खनीजिक शार्नू नाम चे त्यार बादावे केलसियम केलसियम पणे एक प्रकाना खनीजिक शार्नू नाम चे तो एपने दूत पिवा थी अने इंडा खावा थे केलसियम मड़े चे तो आ केलसियम आईरन फोस्फरस अने आयोडिन ए चार खनीजिक शा नारो ना टुकमा नाम छे आने सेमा थी मल एपन आपणे चुईूई। मोटा भागना खादिय पदार्थों मा एक थी वतु पोषक द्रव्यो वई चे। मोटा भाग नाजे खाधिय पदार्थो आपने खाईए, तो यह मा एक थी वतार्य पोर्षक दरोई, यह अटले के कार्बोधी, चर्बी, वीटामीन, खनेक्षार टुकमा रहेला हुई तमे पन कोस्टक 1.2 मा अवलो कनोने लखता समय आ बाबत नोंती हसे वीडियो ना प्रथम भाग मा अपने कोस्टक 1.2 मा नोंत करी आ पाटनो प्रथम भाग चे एनी लिंक तमने डिस्क्रिपिशन मा मर से, तिया जहेने तमे आ वीडियो ना प्रथम भाग पन चोई शको जो के आपेली काची सामगरी मा कोई एक नेस्चित पोषक द्रव्यानी मात्रा बिजा पोषक द्रव्यानी मात्रा थी वतारे वोई शके कोई एक काची सामगरी वोई तो इमा एक पोषक द्रव्या करता बिजु पोषक द्रव्या इमा वतारे वोई शके यले के एक तक्ष तरेके काउनी रोटली छे, तो एमा प्रोटीनी जग्ये कार्बोधित वतारे प्रमाण मादे मुड़े शक्ये, एवु टुक मा केवा मागे उदारण तरीके चोखा मा कार्बोधितने मात्रा बीजा पोषक द्रव्य करता वतारे होही छे जो आपने चोखा खाई तो इमा विजा पोषक द्रव्य करता कार्बोधीत आपने वथारे प्रमाणमा मले आथी एवुं कही शक्ये कि चोखा चे इक कार्बोदीत सम्रूत खोराक चे एवो प्रस्णा बुचे के कार्बोदीत सम्रूत खोराक क्यो चे तो इमा उत्तर मा आवे चोखा चोखा खावाती आपने वतारी प्रमाण मा कार्बोदीत आपना सरीन्ने मडे चे त्यार बदावे आ पोशक द्रव्य उप्रांद आपणे पांच पोशक द्रव्य निवाद करी कार्बोदीत, प्रोटीन, चर्बी, विटामीन अने खने जिक्षार ये क्या थी मडेची अने आपणा सरीर्माईनी उप्योगीता अव्यापने जोए एना पची आवसे पाचक रेशा आ येकुटी पन तमये जोए शकोँच आ पोशक द्रव्य उप्रांद आपणा सरीर्माई पाचक रेशा तथा पाणे निवाण अवस्य क्याता वोई पाच पोशक द्रव्यो आना उप्रां टुक मा अपना सरेंने पाचक रेशा अने पाणेनी पन जरुर याद छे पाचक रेशा इने रुक्षांस ना नामे ओडखाई छे पाचक रेशा पन पाचक रेशा नुँ बिजु नाम से रुक्षांस ए तमे याद राग जो आपना खोराक मा रुक्षांस एटले के रेशा ने पूर्तता वनस्पती पदार्थों माथी थाई छे आपना खोराक मा एटले के या रुक्षांस छे रेशा छे या आपने वनस्पती जन्य पदार्थों माथी मड़े छे तो के बधा अनाज माथी अनाज नियंदर कोनो समावेश्थाई तो के घाउं, चोखा, बाजरो एन अनाज माँ समावेश्थाई तो बधा प्रकान अनाज माथी आपने रुक्षांस मड़े औने कठोड माथी कठोड माँ कोनो समावेश्थाई तो के चाणा, मग, मट, वाल, वटाणा ये कठोड वर्ग मा आवे तो बधा प्रकान ना अनाज अने कठोड त्यार बाद बटाका ताजा फड़ो अने शाक बजी अब बधा मथे आपनने पाचक रेशा मड़े छे रुक्षांश आपना सरीन ने कोई पन पोशक द्रव्यो प्रदान करता नथी रुक्षांश थे आपनने कोई पोशक द्रव्यो मड़े ने छाता पन ते आपना बोजन नो आवशियक गटक छे अने तेनों जथो वधारे छे रेशाव अवे आपनने अपना सरीन माँ शुँँ कामाबे पाचक रेशा आपना सरीन माटे शुँ कामाबे तो के रेशा वो अव पाचीत खोराक ने आपना सरीर्मा थी बहार काटवामा मदद करे छे अपना सरीर्मा जे अव पाचीत खोराक वोई ये आपने सवान जे मड़त याक करवा जाए टोलेट मा जाए तो ए अव पाचीत खोराक ने अपना सरेन माथी बहर काटवामा आ पाचक रेशा मदद करे छे पाचक रेशा ने अपना सरेन माँ उप्योगीता त्यार बद आपने आगल जोई त्यार बद आवसे पाणी पाणी आहार मा रहेला पोशक द्रव्योनु शोषन करवामा आपना सरेन मदद करे छे तो पाणी निवप्योगीता आपना सरेन माँ शून छे तो के आहार मा रहेला चे पोशक द्रव्यो छे कार्बोदीत, प्रोटीन, चर्बी, विटामीन अने खने जिक्षार तो ए पोशक द्रवयनु सोषण करवामा आपणा सरेने मदद करेचे ये पाणी ते केटलाक नकामा पदार्थोंने मूत्र तथा पर्षेवा सरूपे सरेर माथी बहार काठवामा पण मदद करेचे आपाणेनी बिजी उप्योगिता छे, कि नका आपणा सरीर मा अमुक नकामा पदार्थ होई, तो इने मूत्र वाटे अथवा पर्शेवा मार्फते आपना सरीर माथी बहार काटवामा पाणी मदद करे छे, तो पेली उप्योगिता छे पोशक द्रव्योनों सोशन करवामा, आने बिजी उप्योगिता नकामा पदार्थ होई, मूत्र अने पर्शेवा मार्फते बहार काटवामा पाणी आपना सरीर में मदद करे छे, सामन यरी ते आपना सरीर ने जरोरी मोटा भाग्नो पाणी आपने जे प्रवाही लईयए औछी ये तेमा थी मड़े छे, अवे प्रस्णे एथेग आपना सरीन ने पाणी क्या थी मले एक तो आपने जे पाणी पी एमा थी मले अथ्वा आपना जे जम्य ची एमा थी पन आपने पाणी मले जेम के पाणी पिवाथी पाणी मले, दूत पिवाथी पन एनी अंदर पाणी नो भाग वोई, चारनी अंदर पन पाणी वोई, तो पाणी पिवाथी पाणी दूत ने चा, वगेरे माथे आपना सरीन ने पाणी मले छे, आउप्रांत आपने जे खोराक रांतिये छे, तेमा पनवाण पाणी उम्मेरियाची, आपने शाक बन्ना विरिङलानु शाक, तो एमाँ अपनवाण आपने पाणी नाखियाची, तो एमाँ थी पन आपना शरीन ने पाणी मड़े, चालो जोई हैं, कि प्रवरूथी नंबर 3, प्रवरूर्थी त्राणी आपने आपने पाणी कोई शापोज टमेटानी अवे एक टामेटू लेवानुँछे टामेटू अथ्वा लिम्बू लेवानु जेवं कोई एक फडलू तेने नानानोना टुकडामा कापो सुम आवुं करती वकते तमारा हाथ बिना थाई छे टमेटा अपड़े कापी यथ्वा लिम्बू कापी तो आपड़ा हाथ बिना थाई तो के हाँ तो एउसा मटे थाई काणके तेने अंदर पाणी रहेलू जे जारे पन तमारा घरमा शागवाजी अन्ने फड़ने कापवामा छोलवा के बिस्वामा आवे त्यारे ध्यान पूरवक तेने अवलोकन करो शुमू तमने एवा ताजा फड़ के वरबर आपड़ अवलोकन करिये तो आपड़ने तेमा टुकमा आपड़ा हाथ बिना थाईले के पाणी येमा रहेलू जे सुम तमने एवा ताजा फड के शागबाजी विशे ख्याल से के जेमा पाणीनु प्रमा नव होई तो एवा लपग ताजा फड के शागबाजी होता नथी बता ताजा फडने शागबाजी मा पाणीनु प्रमाण होई छे आपने जोईया छिये के खणी खादिया सामगरी पोते पाणी धारावे छे खणी बदी खादिया सामगरी छे पोते पाणी धारावे छे केटलाग अन्से आपना सरीर्नी पाणी नी जरुर्याद आवाज पाणी थी पूर्ण थाई जाई छे तो आपना सरीन ने जे पाणी नी जरुराच चे यावा जेमा पाणी रहिलू येवा खोराख खावा थी पन पूरी थाई चे आ उप्रांथ केटला खादिय पदार्थुने रांधती वक्ते पन आपने तेमा पाणी उमेरिये चे आपने रशावड़ू गुजरात मा इमें जुनागट जिलामा मोटे बग रशावड़ू शाख खावाई तो थादिय पदार्थुमा रांधी वक्ते पन आपने पाणी उमरिये तो ए पाणी पन आपना सरीन ने एमा थी पन पाणी आपने मड़ी चे अवे आपने इना पाची इनो टोपिक जोसु समतोल आहार चो यह आपने समतोल आहार कोने केवाई ते बेलेंस डायेट अंग्रेजिमाईने केवाँ मावे सामानीरी ते समगरे दीवस दरम यान आपने जेपन खाये ची ते आपनो आहार चे आपने दीवस मावे जेपन केवाई ये तो आपनो आहार केवाई इमा ममर आवी जये आपने टुक माँ खाता होई ये तो आपनो आहार केवाई सरीर नी रूधी और सारा स्वास्थे ने चाडवी राखवा माटे आपना आहार माटे जरूरी बदाच पोशक द्रव्यो पूर्ती मात्रामा होवा चोई जो आपना सरीर नी रुधी माटे अने सारा स्वास्ति माटे लेके आपने कोई रोग न था आपने वीमार न पड़िये एना माटे सरीर ने निरोगी राखवा माटे आपना आहार माँ सरीर माटे जरूरी बधाच पोशक द्रवयो जे मुख्या पांच पोशक द्रवयो से चर પસગ દ્રવે આપણે જોઇ ઈજરુર઻ાથી vous નુક્તરેને वद्धारे ओई तोपन नुक्सान अने ओच ओई तोपन नुक्सान आपना आहार मा परियाप्त मात्रामा रेशा ओँ अने पाणे पन होवा चोई इपांच पोशक द्रव्य उप्रांत रेशा अने पाणे पन होवा चोई आ प्रकाना आहा ने सम्तोल आहार केवामा आवे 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 सम्तोल आहार केवामा आव वृतों ने एकज प्रका ना हानी आवश्यक्ता होई ना अलग अलग प्रका नी होई शुँ तमने एवू पन लागे चे कि आपनो समतो लाहार आपना सारेरी कारिया पर आथार राखे चे तेनो एक चार्ट तयार करू एक ठठड़ यह सुथ आपने शूंखा यहनू एक चार्ट बनावानू ता पासो के दरोज जे खोराक लाईये ची तेमा बधा पोर्षक द्रवी हाजर से आपने जे धरोज खोराखा येमा बधा पुर्षक द्रवी हाजर शेके ने ये आपने चेक करवानू तो वे आपने ये जो सुके सामन्य रिते वधारे आपने पैसादर मानसो नोव ये छता पन आपने समतोलाहार कै रिते मड़ी चो कठोड, मगफडी, सोयाबीन इना चित्रपण आपने जोता जा सो जोए कठोड नू चित्रपण आपने लूँछे मगफडी इलेके मांडवी, सोयाबीन नू कठोड, मगफडी, सोयाबीन, अंकुरित बीज इलेके मगने चणा आथफण वानो खोराक इले जले भी बनावी तो इना आथफण नाकव पड़ एव तो सावत इंडियान इलेके दक्षिन भारतना मान सोखाई इडली इडली बनाव माटे आथफण टुकमा नाकव पड़े इनी आकरूति आपड़े जोईली जोई अंकुरित बीज आ फणगावेला मगने टुकमा चाणा आपेला चे त्यार बद आथफण वारो खोराग इडली चे आ अने लोटनू मिश्रन इलेके जे परोठाने बने चे ती लोटनू मिश्रन इलेके मिशी रोटी अना जने कठोणना बनेला थेपला पचि केडा, पालक, दाडिया, गोड, प्रापिय, शागपाजे अने आवा प्रकान अनिय खोराग गणा बता पोषक द्रव्यो पूरा पाडे छे इलेके आपने टुकमा मास ने मुँगो जे खोराग चे खावाने जरुए अतनी आवो खोराग आपने खाई तो आमाथी पन आपने टुकमा शरेर माटे जरुए वा बता पोषक द्रव्यो मडी रे कथोड, मगफडी, सोयाबीन, मगने चना, आथन अरो खोराग, पछी रोटली, पछी केडा, पालक, दाडिया, गोड, घीच, शाक बाजे आपने मली जाए तो आवा प्रकान आपने खोराग चे एमा काणा बता पोषक द्रव्यो आपना शरेर ने मली जाए तेथी कोई पण व्यक्ति खर्चाड खादिय सामगरी शिवाई पन सम्तोल अहार खाई शकी यले के वधारे खर्चो तमारे करवनो वे छता पन आपने आपने आपना सरीर माटे जरूरी पोषक द्रव्य मडे एवो आहार आपने टुकमा लै शकी योग्य प्रकानो आहार लेवो एज मात्र पूर्थू नथि योग्य खोराक खावो एज पूर्थू नथि तेने योग्य रिते रांधियलो पण होवो जरूरी शे खोराक ने योग्य रिती जो रांधवा मना आवे तो तेमा रहेला पोशक तत्व ये नास पामे छे तो खोराक ने लेवो ने इनो उप्यो करता पेला रांधवो विवस्ते द्रिते रांधवो ये पन जरूरी छे पहेली ए चानवा माटे उत्साहेचे के शुम प्राणियो ना खोराक मा पन आ बथा पोशक द्रवयो हाजर वोई छे आपना सरीर माटे जरूरी पोशक द्रवयो जोई आपने आपना खोराक मा वोई तो शुम प्राणियों ने जे पोषक द्रव्यों नी जरुए तो एना खोराक मा हाँ जरुए शुम प्राणियों ने पन सम्तोलाहार नी आवशकता रहे लिवेचे प्राणियों ने पन टुक में सम्तोलाहानी आवशकता वेचे तो के हाँ प्राणियों ने पन सम्तोलाहानी आवशके था एना सरीर माटे जरूरी पोशक्त तुएना खोराक मा ओयाची चो खोराक ने योगी रिती रांध्वामना आवे जेथी तेना पोशक्त तुएना नस्ट न थे एरी ते टुकमा रांध्वा जोई सुमता में जाणों छो कि खोराक रांध्वा थी औने तेनी तैयारी मा केटलाक पोशक्त तोो नस्ट थेए जे जो शाग भाजी तथा फड़ो ने कापी ने के छाल उतारी ने धोवा मा आवे तो शक्या छे के तेमा थी केटलाक विटामीन नस्ट थाई जाई जो शाग भाजी यन फड़ो वई एने आपड़े कापी लिए जो आपेलो छे कापी के छाल उतारी ने धोवा मा आवे पेला आपडे दोयोन नुति पन पेला इने आपडे कापी लिथा अथ्वा छाले नी उत्तार लिथी अन्ने त्यार बात जो धोवा मा आवे तो एमा थी केटलाग विटामीन नस्ट थे जाए छे लेके फड़ोने पिला आपड़े दोईले वा चुए तियारवाद कापपा चुए कापी ने पची टुक मा दोवा चुए नै केनी छाल उतारी ने खावा चुए नै नाखला तरिके आपने सफर्जन खाता वे तो इनी चालनी अंदर विटामिन ए रहेलू वे तो इनी चालू तरिन आपने सफर्जन खवाई नै चालनी साथेज आपने सफर्जन खावू छोई गणी सागबाची तथा फडोनी छाल मा महत्वना विटामीन और खनेजिक शारो वोई तेवेज रिते चोखा और दार ने वारमवार दोवा थी तेमा रहेला केटलाक विटामीन तथा खनेजिक शार दूर थेजे चोखा ने और दार ने अपन आपने वारमवार पाणी मा थोई तो एमा रहेला केटलाक विटामीन और खनेजिक शार दूर थे जाई शेलेक एक जवार टुक माईने तोवा चोई रांध था प्यला आपने बता जानिये चीए कि रांध वा थी खोराक नो स्वादिष्ट बने चे बरबर खोराक ने टुक मा रांध वा मा आवे तो ए स्वादिष्ट बने तथा ते पच्वा मा सरल रहे चे आपना शरीर पणे ने सरल ताथी पच्चा विशाके तेनी साथे साथे रांध वा थी केटला पोशक्तत्व ओछा थाईशे खोराक ने रांध वा थी पणे मा खणा पोशक्तत्व नास पामेचे जो खोराक रांथवामा वधारे पाणी उप्योग मा लेवामा आवे तथा त्यारबा ते पाणी ने फ्यकी देवामा आवे तो केटलाई उप्योगी प्रोटीन अने नोंत पत्र प्रमाण मा खने जिक्षार दूर थे जई एक तो खोराक रांध्वा मा वधारे पाणी नोपिय करव और त्यार बादे पाणी ने आपणे फेकी देऊं तो ए खोराक मा रहेला प्रोटीन और खनेजक्षार दूर थे जाई छे खोराक रांध्वा थे विटामिन C सरल ताथी नस्ट थे जे शे शुए योग्या न थे कि आपणे आपणा आहार मा केटलाग फोड तता काचा शागपाजी नोपियो करिये तो कि हा आपणा आहार मा आपणे फोड ने काचा शागपाजी पन खावा छोईे काचा शाक बाजी नियंदर गाजर से, टमेटां से, मुडो छे जे काची वस्तो आपड़े खाई सकी ये काचा आपड़े खावा चोई बुजोई विचारियों के हमेशा चर्बी युक्त आहार खावोज उत्तम से बुजोई विचार केरो के चर्बी वाडो खोराख खावो उत्तम से काण के चर्बी माँ थी आपड़े वतारे शक्ती मले एक वाट की कार्बोदीत युक्त खोराख नी तुल्ना मा एक वाट की चर्बी वाडो खोराख एक वाट की चर्बी वाडो खोराक वथारे उर्जा आपे से पर पर एक वाट की कार्बोती युक्त खोराक से याने एक वाट की चर्बी वाडो तो एक वाट की चर्बी वाडो खोराक से आपना सरी ने वथारे शक्ती आपे खरूने तो के हाँ आथी तेलने विजू कहेंच नहीं परंतु चर्बी वाडो खोराक तो चर्बी वाडो खोराके माथी मले तो के तेली वस्तु माथी तो तडेली वस्तु खाती बुझोई शमोशा खाता पूरी, मल्लाई, रबडी, पेंडा तुकमा एविजु फथी えनी बुझोई खातु तो अव्य शुँ अने नुख्सानी थसे के फाइद हो थसे जो रिखी ऐसे शमोशा खाता पूरी खाती मल्लाई खाती रबडी खाती इनन पेंडा खाता एविजु टुकमा वधारे पड़तु चर्बी युक्त भोजन आपना माटे हानी कारक साबीत थाई शके। वधारे चर्बी वड़ो खोराक आपने खावो जोई ने ना थी शून थाई। आपने जे स्थिती ये पीडाये ची ये तेने मेदस वीताय लेके ओबेसिटी कहेचे। वधारे पड़तो चर्बी वड़ो खोराक खावा थे आपने टुकमा जाडा थे जे आपने शरीर से ये चर्बी ने टुकमा चामडीनी पासर साच्वी राखे। तो आकरुती तमें जोई शको शो तुकमा आपने आवी पेट बार निकली जे। बहु जाडा लेने केवा मावे मेदस वीत आपना सरीर मा वती जाई बहु जाडा थे जाई तो ये आपना सरीर माटे सारू नथे। अवपचे नो छेलो मुद्ध आपले जोशू आप प्रक्रान नो छेलो मुद्ध 1.4 तुरूटी जन्य रोगो डेफिसियन्सी डिसीज। चोई आपले तुरूटी जन्य रोगो कोने केवाई। व्यक्ति पोशन माटे परियाप्त भोजन लई रहियो छे। परन्तु क्यारेक तेना खोराक माँ चोकस पोशक द्रवय होतु नथी। व्यक्ति चे पोशन माटे परियाप्त भोजन तोले इटुक मायों ताने टाना जमेशे। पण ये जे भोजन खाय से एनी अंदर जे पोशक द्रवय होगा जोए ये हाजर वोता नथी। जो आवं लामबा समय सुधी रहे तो ते व्यक्ति तेनी उनप तुरूटी थी पिड़ाई शक्याचे। येलेके आवा समय सुधी एक खोरा खाय करे पण ये माँ थी जे शरीन जो ये पोशक द्रवय होगा चर्बी, प्रोटीन, वीटामीन ये महलता नथी। तो ये चर्बीन नी प्रोटीन नी सरीर्मा उनप पेदा थे शक्याचे। कार्बो दितनी ने। तो एक थी वधू पोशक द्रवय नी उनप आपना सरीर्मा रोग के विक्रूतियों कारण बने शक्याचे। एक करता वधारे पोशक द्रव्यों ने उना पेडले के आपना सरेण मा खामी सर जाई तो एना कारणे आपने रोग के विक्रूतिवो थाए शके ये रोग के जे पोशक द्रव्यों ना लांबा समय शूति ना अभवना कारण थाई से तेने तुटी जनी रोगों कहे चे तुटी जनी रोगों ने व्याटिया चे जे पोशक द्रवयों ना लांबा समय शुथी ना अभावना कारणे आपना सरीन मा जे रोग था ये तो ये तुने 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 जो कोई व्यक्तिने लांबा समय शुथी तेनना अथ्व तेनी न लेके छोकर अथ्व शोकरी न आहार मा परियाप्त प्रोटीन न मले जो आपणा आहार मा परियाप्त प्रोटीन आपणे खाता ना थी लांबा समय अम गवर्षो शुथी तो आपने सून थाई प्रोटीन न म तो तियनी आथ्वा तियनी रूती कुंटि थवर येनी रूती कुंटि थवर। शरीर तमेजा उब्रभर एकदम टुकमा पातलू शरीर थैजी। कान के एनगे पर्घूनध मलतूं यो गुझा नहीं परोटीन जेखेज़ी तो एनो चईहरो फुली जवो, और रोग ना लक्षन हो छे प्रोटीन सर्यार्मा न मले लांबा समय शुधी, तो सुम थै? जो एनो चाहिरो फुली जवो आई जीत्र मा पेलो से जो है चाहिरो व्यक्ति नो फुली जए अची वार्नो रंग एनो फिको पड़ो वार्नो रंग फिको थे जए तो वच्चा ना रोगो एने थे जए जो आई जो शक्वा चाम्बडी ना रोगो औने जाडा जेवा रोगो तो लांबा समय सुथी आपना शरीर मा प्रोटीन ना मड़े तो शुन थै तो कि आपने रूधी कुंटी थै जवे आपने टुकमा एकदम पातला थे जए चैहरो फुली जवो चैहरो आपनो फुली ज़ाई वाणनो रंग फिको पड़ी ज़ाई और चामडे ना रोग था और ज़ाडा पन थै शके छे त्यार बाद चुई जो कोई व्यक्तिने प्रोटीन तथा कार्बोदीत बन्यनी आहार मा लांबा समय सुथी उन पोई अवे प्रोटीने मलतु नथी शरीर ने अने कार्बोदीत पन मलतु नथी बन्ने नी लांबा समय सुधी उनपोई तो सुन थाई आपड़े चोई जवे नियाकरूती याप पिली चे तो तेनी व्रूती सम्पून अटकी शके से जो जे व्यक्ती ने लांबा समय सुधी प्रोटीने कार्बोदीत बन्ने आहार मा नव मले तो एनी व्रूती सम्पून अटकी चे एकदम हाव पातल अटक मा थेजे आवी व्यक्ती खूबच दूबडी अने पातली थेजे जे शे आकरूती मा पन तामें जोई शको व्यक्ती खूबच दूबडी अने पातली थेजे तथा ते त्यानी एटली नबडी पड़ी चाई के ते हलन चलन पन करी शकती नथी लामबा समय सुधी अने प्रोटीन अने कार्बो दित आ बन्ने पोशक द्रव्यों इन्या खोराक मा मड़े नै खोराक द्वारा शरीर ने ना मड़े तो ए खुबज दूब्ली थाई जाई अने एटली बदी दूब्ली थाई जाई कि हलन्चलन पन करे शके नै विवित विटामिनों अने खनिजक शारों ने उनप्ती पन केटलाक रोग ने विक्रुतिवो थाई शके छे जाई आतुटी जन्य रोगों छे इस सम्तोल खोराक नो खावाना कारणे थाई से तुछ आपड़े सम्तोल आहार लेवा मंडी बधा पोशक द्रव्यो वड़ खोराक खाई तो आतुटी जन्य रोगों थे आपणे बची शक्ति आ ब्रक्राण मा आपणे एक कारणों जानवानू प्रहत्न करियो के जुदा जुदा विस्तारों मा खोराक ने व्यापक विवित्ता हुवा छता पन आहार मा पोशक द्रवनू वित्रण सामनिय शा माटे छे आपने जानियों कि आ वित्रण सुनिस्चीत करेशे कि आपना भोजनमा शरीयन ने अवस्यक विवित पोषक तत्वनू सम्तोलन छे अवे आपने चोईए खनिजिक शारो औने विटामिनों ने उनप्ति आपना शरीयन मा क्या-क्या रोगो थे शके जो कोश्टक एक पोण्त्रण विटामिन अने खनिजिक शारो न उनप्ति ना कार्णे थता केटलाग रोगो औने विक्रूतिव चित्रपंटमे आए आपने चोध्या जासुदू तो प्यला आवे छे विटामिन ए विटामिन E नी खामी आपना शरीन मा थाई तो शू थाई तो के द्रस्टी हिनता अथ्वा विजु नाम से नू रतांधल पडु वर्ब द्रस्टी हिनता नी खामी रतांधल पडु तुकम आपना आखो मा थाई येना चिन होँँचे तो के नबडी द्रस्टी आपने जाखो देखाईचे नबडी द्रस्टी अंधारामा अथ्वा रातरे ओछो देखाऊं क्यार एक संपून पणे देखातु बन थे जहुँझे विटामिन E नी आपना सरीर्मा लांबा समय सुधी खोट रे तो आपने रतांधुल पण अटलेके द्रस्टी हिंता थाईचे एना चीनहा पड़े जे आपनी अंधारामा रातरे आपने ओछो देखाऊं क्यार एक संपून पणे देखातु बन थे जहुझे आकरूती पणाएं जो की कीने आपेले चे रतांधुल पणों टुकमा आविये ने केकी बनी जहुझे त्यार बाद आवेशे विटामिन B1 विटामिन B आ उनप्ति शुन थै तो के नू नाम चे बेरी-बेरी नामनों रोग थै विटामिन B1न ने उनप्ति थै बेरी-बेरी एना लक्षोन होँचे तो के नबळा स्नाईव मात्यक काम करवा मातया नी ओची सकति आपना स्नायू नबडा पड़ी चै अन्य काम करवा माटे ने शक्ति आपना सरीर्मा रे नै येनी आकरूती जो या पेली चै एक दम टुकमा व्यक्ति पातलो बनी चै या बेरी-बेरी रोग टुकमा चै तो ये B1 नी उनप्ती बेरी-बेरी थै शके त्यार बाद आवे विटामिन C विटामिन C नी उनप्ती रोग थाये शकर्वी ये रोग नू नाम चै त्रूटी जनी ये रोग नू नाम सकर्वी ये अवे माशू थाये चिन हो तो के पेठा माथी लोही निकड़ू आपना दातना जे पेठा चै एमाथी लोही निकड़े अ तो विटामिन C नी खावी ना कारणे आपने स्कर्वी थाई शक्ये, येनू चित्र पणे आपे लोखे जो अर्भू येटामिन अथी लोई टुक्मा नीकडे त्यार बाद आवे विटामीन D तो विटामीन D ना कारने अपने रिक्याटuencia के शुकतान नामनो त्रूटी जन्यों रोग थाए तो एमा शूँन थाइ तो के हाटकु हाटकावनू नाझुक बनी ने वड़ी ज़ों हाड कावों चे नाजुक बनीने टुकमा वडी जैं तो इह विटामिन D नऎकारणे थैं विटामिन D नी टुकमा उनप आपड़ा सरेन मा सर जैं सुक्तान नामनो तुरुटी जन्य रोग थैं और इना चिन हों चे हाड कावो नुझ नाजुक बनीने वडी जैं तुद्वाँ आपणाशरीनमा हाड़काँचे नबड़ापड़ी चै विटामिन D नी उनपना कारणे त्यार बादावे केलसियम केलसियम से यह खने जिक्षार चिर आपड़े विटामिन नी उनपना कारणे रोगो जो या अवे त्रण रोग वाव से केल्सियम नी उनपना कारने तो केल्सियम आपना सरीन में घटे त्यारे सुन थाई तो के हाटका अने दात नो कोहवाड थाई केल्सियम नी खामी वो इतो आपड़ा हाटका अने दात नो कोहवाड थाई इमां सून थै तोके नबडा हाटका हाटका नबडा पड़ी चै अने दात मां सडो थवो दात नी अंदर सडो थै चित्रपन्त में जोई श्यकों हाटका नबडी पड़ी जै अने आपड़ा दात नी अंदर टुक मां सडो थै जै जो केलसियम नी खामी वोई तो त्यार बाद आवे आयोडिन, आयोडिन ना खामिना कार्णे थाई गोईटर नामनो रोग, अथो एने गल गंड केवमा आवे, आवेमा सों थाई, तोके गर्दानमा आवेली ग्रंथी फुली जाई, गर्दानमा आपड़ाजे गडानी अंदर ग्रंथी आवेली वोई, इ जो आवो मोटी टुकमा फुली ने थाई जे आ गडानी ग्रंथी फुली जे इने गोईटर केवामावी आन्ने बाड़कोमा मानसिक मंदत आवी जे बूती ठोडीक टुकमाईमा नबडी पड़ी जे आयोडीन ना उनपने कारण एटले आपड़ामेशा मिठु छे आयोडीन यूगत नमकाज खावूँ जो ये जे थे आपन या गोईटर रत्मा मानसिक मंदत आवे नै त्यार बाद चेलो से आयरन तो आयरन नी उनपना कारणे थाई छे एनिमिया येलेके पांडु रोग आयरन नी उनपना कारणे थाई एनिमिया एनिमिया न विजु नाम से पांडु ने उनपना कारणे ख्या ख्या रोगो थाई अवे आपणे पाठनों सारांच जोईले ये त्यार बाद आपणे वीडियो पून करशू तो आ पाठमा आपणे शूं सीखा तो के आपना खोराक मा मुख्य पोषक तत्वो एमा कार्बोदीत प्रोटीन चर्बी वि कारणे मुख्यत्वे उर्जा प्रदान करें चे कार्बोदीत विक्त खोराक ने जर्बिवड़ कोराक आपणे उर्जा ऐदलेके शक्ती आपे छे प्रोटीन अने खनेजिक शारों नी आवश्यकत त्या आपना शर्लीननी रोधी अने समार्काम माँटे जरूरीसे विटामिन आपना सरीने रोगोथी रक्षन आप्पामा मदद करें विवित विटामिन से आपना सरीने रोगोथी बचावे छे सम्तोल आहार सरीन माटे आवश्यक बधाज पोशक तत्वो तथा परियाप्त पाचक रेशाओ औने पाणी पूर्ती मात्रामा पूरा पाड़े से शम्तो लाहार खाईए तो आपना सरीर माटे जरूरी बदाज पोशक्तत्वो पसी पाचक रेशा औने पाणी पूर्ती मात्रामा अपने मड़ी चे आपना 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 जय मात्रम, जय जय करवी गुजरेत